Hello guys, welcome to Deepsha Creation. आज हम fabric painting करना सीखने वाले हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। यहाँ पर मैंने वाइट कॉटन के कपड़े पर अपनी इमेज को येलो कार्बन रखकर पेस्ट कर लिया है। मैंने ब्लैक fabric paint से कुछ इस तरह से आउटलाइन ड्रॉ कर ली है। उसके बाद मिरर को मैंने डार्क ब्लू कलर से साइड से पेंट कर लिया है। मैं अब मैं हेयर्स को ब्लैक कलर से पेंट कर रही हूँ। ये कुछ इस तरह से दिखेगा। स्काई ब्लू कलर लेकर मैं मिरर के बीच में पेंट कर लूँगी। यहाँ पर मैं पूरी फ्री हैंड पेंटिंग कर रही हूँ। रेड और ब्राउन कलर को मिक्स कर कर डार्क ब्राउन कलर से मैं मिरर की बॉर्डर को पेंट करूँगी। यह कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हम फेस के साइड वाले पार्ट को पूरा कलर कर लेंगे। इसलिए मैंने रेड, येलो और ऑरेंज कलर को मिक्स कर कर डार्क ऑरेंज कलर कर लिया है। उससे हम पूरे साइड को कलर कर लेंगे। मैंने जैसे दिखाया है उसी तरह से हमें पूरे साइड को कलर कर लेना है। यहाँ पर कलर करके रेडी हो गया है। उसके बाद हम रेड कलर लेकर एक एंगुलर ब्रश से शेडिंग इफ़ेक्ट देंगे। यहाँ पर मैंने जैसे बॉर्डर को रेड कलर से शेडिंग कर लिया है उसी तरह से हमें शेडिंग कर लेनी है। शेडिंग कंप्लीट होने के बाद हम डार्क ब्राउन कलर लेंगे और पूरे बॉर्डर को डार्क ब्राउन कलर से कलर कर लेंगे। उसके बाद हम आइज़ को पेंट करेंगे। आइज़ को पेंट करने के लिए मैं पहले आई बॉल को ब्राउन कलर से पेंट कर लूँगी। यहाँ पर मैंने आई बॉल को ब्राउन कलर से अच्छे से पेंट कर लिया है। पेंट करने के बाद हम बीच में डार्क ब्लू कलर से पेंट कर लेंगे। यहाँ पर मैं बाकी आइज़ को वाइट कलर से पेंट कर लूँगी। इस ब्लैक लाइन पर मैं डार्क ब्राउन कलर लेकर एक डार्क ब्राउन लाइन ड्रॉ करूँगी। उस लाइन को मैं थोड़ा सा डार्क कर लूँगी। उसके बाद आई शेडो कलर करने के लिए मैं येलो कलर लूँगी और येलो कलर से आई शेडो कलर कर लूँगी। उस, उसके ऊपर मैं ऑरेंज कलर लूँगी और उस आई शेडो को ऑरेंज कलर से कलर कर दूँगी। यहाँ पर हमारा आई शेडो और आइज़ पूरा कलर हो गया है। अब मैं झुमके को कलर कर दूँगी, इसलिए मैंने गोल्डन कलर ले लिया है और झुमके की पूरी बॉर्डर को हम गोल्डन कलर से आउटलाइन कर लेंगे। झुमके को कलर करने के बाद हम फेस को स्किन कलर से कलर कर लेंगे। यहाँ पर मेरे पास स्किन कलर नहीं था, इसलिए मैंने वार्म कलर में फेस को कलर कर लिया है। फेस को कलर करने के बाद हम हेयर्स में गजरे को वाइट कलर से कलर कर लेंगे। यहाँ पर मैंने वाइट कलर लेकर गजरे को कलर कर लिया है। फेस और गजरा यहाँ पर दोनों को भी कलर कर कर हो गया है। इसके बाद हम लिप्स और बिंदी को कलर कर लेंगे। यहाँ पर लिप्स को कलर करने के लिए मैंने पिंक कलर लिया है। पिंक कलर से मैं लिप्स को अच्छी तरह से कलर कर लूँगी।
उसी पिंक कलर से हम आइज़ के ऊपर पिंक आईलाइनर को ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद मैंने रेड कलर लेकर बिंदी को रेड कलर से कलर कर लिया है। यहाँ पर मैंने डार्क रेड कलर लिया है, इससे हम बिंदी को कलर कर लेंगे। अब हम साड़ी के बॉर्डर को डार्क रेड कलर से कलर कर लेंगे। यहाँ पर सिर्फ बॉर्डर को ही हमें डार्क रेड कलर से कलर कर लेना है। उसके बाद हम blouse को डार्क ग्रीन कलर से कलर कर लेंगे। यहाँ पर मैंने पूरे blouse को डार्क ग्रीन कलर से कलर कर लिया है। उसके बाद बैक की नेक को हम स्किन कलर, मतलब जो फेस पर हमने यूज़ किया है उसी कलर से कलर कर लेंगे। उसके बाद blouse को हम, blouse पर हम ब्लैक कलर से आउटलाइन ड्रॉ करेंगे। फिर मैंने गोल्डन कलर लिया है, उस गोल्डन कलर से हम पल्लू पर गोल्डन लाइंस ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर मैंने जिस तरह से लाइंस ड्रॉ किए हैं उसी तरह से हमें लाइट हैंड से लाइंस ड्रॉ कर लेनी है। यहाँ पर हमने पल्लू पर स्क्वायर में डिज़ाइन बना ली है। आप चाहो तो आपकी पसंद से कुछ भी हम पल्लू पर डिज़ाइन कर सकते हैं। मैं गोल्डन कलर लेकर मांग टीके को गोल्डन कलर से साइड से आउटलाइन कर दूंगी और बीच में भी डिज़ाइन बना लूँगी। मांग टीके को कलर करने के बाद हम नेकलेस को भी गोल्डन कलर से कलर कर लेंगे। नेकलेस को कलर करने के बाद हम पल्लू के बॉर्डर पर सिल्वर कलर लेकर लाइंस ड्रॉ करेंगे और डिज़ाइन बनाएंगे। यहाँ पर मैंने वापस स्क्वायर में डिज़ाइन बनाई है। आप चाहो तो कोई भी फ्लावर या फिर कोई भी दूसरी डिज़ाइन बना सकते हो। यहाँ पर मैंने बॉर्डर को सिल्वर कलर से हाईलाइट किया है। आप चाहो तो गोल्डन कलर से भी हाईलाइट कर सकते हो। यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर के आउटलाइन के साइड में से ही सिल्वर कलर की आउटलाइन देकर हाईलाइट किया है। बॉर्डर को हाईलाइट होने के बाद हम झुमका, नोज़ रिंग और बिंदी को मोती और कुंदन से हैंडवर्क कर लेंगे। सबसे पहले हम नथ को हैंडवर्क करेंगे। इसके लिए मैंने एक पिंक कलर के कुंदन को बीच में स्टिक कर लिया है और उसके साइड से मैं वाइट कलर के मोती को हाथ से स्टिच कर रही हूँ। जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है उसी तरह से हमें नथ के लिए मोती को हाथ से स्टिच कर लेना है। यह बहुत इजी है। इसके बाद मैं एक गोल्डन मनी को मोती के सबसे नीचे हाथ से स्टिच कर दूंगी। उसके बाद हम मोती के साइड में गोल्डन कलर के छोटे छोटे मनियों को हाथ से ही स्टिच करेंगे। इससे हमारी नथ की डिटेलिंग और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी।
नथ बनने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगी। ये बनाने में बहुत ही इजी है। अब मैं मांग टीके पर हैंडवर्क करूँगी। इसके लिए मैंने छोटे साइज़ के मोती लेकर मांग टीके पर स्टिच किए हैं। वीडियो में मैंने जैसे दिखा है उसी तरह से हमें राउंड शेप में मोतियों को मांग टीके पर स्टिच करना है। ये कुछ इस तरह से दिखेगा। इसके बाद हम झुमके पर गोल्डन कलर के छोटे मनी लेकर हैंडवर्क करेंगे। मैंने जैसे वीडियो में दिखाया उसी तरह से हमें झुमके पर भी हैंडवर्क कर लेना है मोतियों से। मैंने झुमके पर फैब्रिक ग्लू से डायमंड की लेस स्टिक कर दी है। राउंड शेप में भी मैंने वही डायमंड की लेस स्टिक की है। मांग टीके पर और नथ पर भी मैंने पिंक कलर का कुंदन स्टिक किया है। यहाँ पर हमारा पैच बनकर रेडी हो गया है। मैंने यही पैच को blouse में अटैच कर दिया है। ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको और भी fabric painting के वीडियो देखने हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो।